अरे क्या हुआ चंदन, सवेरे सवेरे कहाँ जा रहे हो?
कहीं नहीं काका, बस यही दीनू चाचा के यहाँ जा रहा हूं। उनसे नौकरी की बात करने, उन्हें नौकर की जरूरत होती है और हमें पैसों की जरूरत है, तो सोचा क्यों ना उनसे बात कर लें।
हाँ बेटा, इस महंगाई के जमाने में कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा। अब देखो ना, मेरे दोनों बेटे बाहर गए हैं मजदूरी करने, और मैं भी यहाँ थोड़ा बहुत काम करके अपना गुजारा चला लेता हूँ। वैसे तुम बाहर क्यों नहीं चले जाते हो चंदन? बाहर अपने यहाँ से बहुत ज्यादा पैसे मिलते हैं। अपने यहाँ तो तुम्हें इतना ही मिलेगा कि दो वक्त की रोटी मिल जाएगी, लेकिन बाहर जाओगे तो कुछ बचा कर भी रख पाओगे जो तुम्हारे जरूरत में काम आएंगे। मेरी सलाह मानो चंदन, तो तुम बाहर चले जाओ।
नहीं काका, मैं बाहर नहीं जा सकता हूं। अगर मैं अपनी मां को छोड़कर बाहर जा सकता तो कब का चला जाता। अब आपको तो पता ही है, मेरी मां का मेरे सिवाय और है कौन। और अगर मां को साथ भी ले जाता, लेकिन मां पर घर छूटता नहीं है। वह कहती है, जब तक रहूंगी इसी गांव में, इसी घर में रहूंगी। इस घर से उनकी बहुत यादें जुड़ी हुई हैं। इसीलिए मैंने भी फैसला कर लिया है कि मैं मां के साथ यही रहूंगा और यही कुछ मेहनत मजदूरी करके अपना गुजारा कर लूंगा। और वैसे भी हम दोनों के सिवाय और तीसरा है कौन। इसके लिए मैं पैसे जोर कर रखूंगा। बस अपना खाने पीने का काम चल जाए, और हमें जोर कर करना क्या है।
हाँ बेटा, यह बात भी ठीक है।
ठीक है काका, अब मैं निकलता हूं, वरना दीनू चाचा कहीं निकल जाएंगे। तुमसे बाद में मिलते हैं।
इतना कहते ही चंदन दीनू चाचा के यहाँ निकल गया। चंदन रास्ते में जाते जाते सोच रहा था, पिछली बार काम करने गया था तो उन्होंने मुझे झाड़ू पोंछे का काम पकड़ा दिया था। अब बताओ, मैं मेहनती काम करने के योग्य हूँ, फिर भी मुझे झाड़ू पोछा का काम दे देते हैं। चलो कोई बात नहीं, अपन को क्या, अपन को तो बस काम करने से मतलब है।
नहीं, आप मना नहीं करिए चाचा जी, मैं बड़ी उम्मीद से आपके पास आया हूं। अगर आप मना कर देंगे तो और मैं कहां जाऊंगा। इस गांव में एक आप ही हैं जो लोगों को काम पर रखते हैं। आप मुझ पर दया कीजिए दीनू चाचा, क्योंकि आपको तो पता ही है, अगर मैं काम नहीं करूंगा तो मेरे घर का दाना पानी बंद हो जाएगा।
देखो चंदन, तुम कुछ भी कहो, तुम्हारे लिए मेरे यहां कोई काम नहीं है। तुम अपने घर जाओ, अगर कोई काम होता तो मैं तुम्हें मना नहीं करता।
चंदन बहुत दुखी होकर अपने घर को वापस आ गया।
क्या हुआ बेटा, इतने उदास क्यों हो तुम? मुझे भी बताओ अपनी परेशानी, क्या बात है?
अब क्या बताऊं मां, मुझे कहीं भी काम नहीं मिल रहा है। अब मैं कहां जाऊं, मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। अगर कहीं काम मिल जाता तो अपना गुजारा आराम से चल जाता, लेकिन अब मैं क्या करूं, मैं तो तुम्हें छोड़कर शहर भी नहीं जा सकता हूं।
बेटा तुम उदास नहीं हो, सब्र करो, सब्र का फल बहुत मीठा होता है। बेटा तुम्हें दीनू के यहाँ नौकरी नहीं मिली तो जरूर उससे कुछ अच्छा होगा। मुझे पूरा विश्वास है तुम्हें जल्दी ही कोई ना कोई काम जरूर मिल जाएगा।
हाँ माँ ठीक है, अब अगले दिन देखता हूँ कहीं ना कहीं काम मिल ही जाएगा।
चंदन, कहाँ जा रहे हो तुम? मैं तो सुबह सुबह तुम्हारे पास ही आया हूं।
क्यों दीनू चाचा, मेरे पास क्यों आए हो? क्या काम है आपको मुझसे जो मेरे जैसे गरीब के घर आना हो गया?
अब क्या बताऊं चंदन, मैंने एक दूसरे गांव के लड़के को नौकरी पर रखा था। वह मेरा लेन देन संभालता था, लेकिन कल वह कुछ पैसे लेकर भाग गया है। अब तो मुझे किसी पर भी विश्वास नहीं रहा, इसलिए मैं तुम्हें लेन देन की नौकरी के लिए रखना आया हूं, क्योंकि मुझे पता है पूरे गांव में तुमसे ज्यादा ईमानदार कोई भी नहीं है चंदन।
दोस्तों, इस तरह चंदन की ईमानदारी के कारण चंदन को नौकरी मिल गई और चंदन के घर में भी खुशहाली आ गई। इससे हमें यह सीख मिलती है, हमें कभी किसी की भी चोरी नहीं करनी चाहिए।